नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम बात करेंगे एसएससी के सीजीएल के ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में। जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप देख रहे होंगे 29 दिसंबर 2020 को नोटिस फॉर सीजीएल 2020 रिलीज़ कर दिया है एसएससी ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो बहुत ही अच्छी खबर आ रही है आज सुबह सुबह। और यहाँ आप देख सकते हैं कि मैंने इस नोटिस को, इस नोटिफिकेशन को पहले से ही डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो इसे मैं जूम करके आप लोगों को दिखाता हूँ, इसे मैं जूम करके आप लोगों को दिखाता हूँ। ये देखिएगा ध्यान से, ये नोटिस देखिएगा क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट नोटिस है इस साल का। यहाँ आप देखिएगा, थोड़ा सा इसे जूम आउट करता हूँ मैं। अब यहाँ देखिएगा नोटिस, यहाँ पे ये डेट देखिएगा, इंपॉर्टेंट डेट यहाँ पे 29/12/2020 से लेके 31/1/2021 तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। एसएससी के इस फॉर्म को 29/12/2020 से लेके 31/1/2021 तक अप्लाई कर सकते हैं। और कब तक अप्लाई कर सकते हैं? 31/1/2021 तक है, साढ़े ग्यारह बजे रात में अप्लाई कर सकते हैं। पेमेंट कब तक कर सकते हैं? 2/2/2021 तक पेमेंट कर सकते हैं। और चालान कब तक जनरेट कर सकते हैं? 4/2/2021 तक चालान, चालान को जनरेट कर सकते हैं। आगे देखिएगा, लास्ट डेट फॉर पेमेंट है थ्रू, अ, चालान कब दे सकते हैं? 6/2/2021 तक आप चालान के माध्यम से पेमेंट दे सकते हैं। और जो आपका कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन एग्जाम करवाया जाएगा तो उसके लिए अभी भी 5 महीने का टाइम में समय बचा हुआ, 5 महीने का समय बचा हुआ। तो दोस्तों बहुत ज़्यादा समय बचा हुआ है। इतने समय में आप लोग सीजीएल की तैयारी बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं। और यहाँ देखिएगा 29/5/2021 से लेके 7/6/2021 तक आप इस एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं, सीजीएल की तैयारी कर सकते हैं। आगे देखिएगा, ये एग्ज़ाम है, ऑनलाइन एग्ज़ाम का डेट है, ठीक है ना, 29/5/2021 से लेके 7/6/2021 तक है ऑनलाइन एग्जाम करवाया जाएगा। 8 दिनों में, लगभग 8 से 9 दिनों में ऑनलाइन एग्जाम करा दिया जाएगा। तो अभी भी 5 महीने का टाइम बचा हुआ है। उसके बाद अगर हम बात करें, यहाँ पे नीचे जब जाएंगे तो यहाँ देखिएगा पोस्ट लिखा हुआ है, मिनिस्ट्री लिखा हुआ है, क्लासिफिकेशन ऑफ पोस्ट लिखा हुआ है, नेचर ऑफ, अम, यहाँ देखिएगा पीडब्ल्यूडी के लिए क्या-क्या कंडीशन रखा गया वो लिखा गया और एज लिमिट लिखा गया। जैसे पहला पोस्ट है असिस्टेंस ऑडिट ऑफिसर, 30 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। असिस्टेंस अकाउंट ऑफिसर 30 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उसके बाद अगर आप देखेंगे असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर 20 से 30 साल होना चाहिए। आगे देखिएगा असिस्टेंस सेक्शन ऑफिसर 30 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उसके बाद यहाँ देखिएगा असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, ये अलग-अलग डिपार्टमेंट का है, सेंट्रल और उसके बाद intelligence bureau, ministry of railway, 20 से 30 साल होना चाहिए। उसके बाद देखिएगा यहाँ पे असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर ही है, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स 20 से 30 साल, assistant section officer A F H Q 20 से 30 साल। उसके बाद असिस्टेंस, असिस्टेंस अलग-अलग डिपार्टमेंट के यहाँ पे है, सभी 30 साल मांगे जा रहे हैं जितने भी असिस्टेंस के पोस्ट है। फिर इनकम टैक्स का जो पोस्ट है उसके लिए 30 साल। और यहाँ देखिएगा सेंट्रल एक्साइज ऑफिसर अगर आप बनना चाहते हैं तो 30 साल। और यहाँ पे देखिएगा तो इस तरह के सभी जो पोस्ट है सी बी आई सी के जो अंतर्गत आते हैं ग्रुप बी वाले, उसमें 30 साल होना चाहिए, 30 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, 30 साल से कम वाले बच्चे फिल कर सकते हैं। आगे देखिएगा assistance enforcement officer up to तीस, थर्टी ईयर होना चाहिए इसमें, ग्रुप बी का पोस्ट है। ग्रुप बी वाले देखिएगा एस I, S I का भी देखिएगा 20 से 30 साल है। और यहाँ देखिएगा ये जो, के ग्रुप बी का जितने भी पोस्ट है 30 साल मांगा गया है, यहाँ पे देख सकते हैं आप ग्रुप बी 30 साल। अब यहाँ देखिए असिस्टेंस, यहाँ भी 30 साल, ग्रुप बी के पोस्ट में कितने मांगे जा रहे हैं, 30 साल मांगे जा रहे हैं। और यहाँ देखिएगा जूनियर, जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर में 32 साल मांगा जा रहा है, ठीक है ना। आगे देखिएगा ऑडिटर में देखिएगा 18 से 27 ये ग्रुप सी का पोस्ट हो जाएगा। तो जो भी ग्रुप सी के पोस्ट होंगे उसमें मुझे लगता है कि ग्रुप सी के पोस्ट में 18 से 27 ही एज लिमिट होने वाला है। देख सकते हैं जितने भी ग्रुप सी के पोस्ट है सभी में 18 से 27 है। अब ग्रुप सी के पोस्ट कहाँ से कहाँ तक है मैं बता देता हूँ। सीरियल नंबर 24 से लेके सीरियल नंबर 32 तक, मतलब जो 8 पोस्ट है, 8 से 9 पोस्ट है, वो 18 से 27 साल ग्रुप सी वाले पोस्ट है। आगे आगे देखिएगा अगर यहाँ नीचे अगर हम जाते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट इसमें क्या है एज लिमिट के बारे में। तो यहाँ देखिएगा वैकेंसी एंड रिजर्वेशन के बारे में बताया गया है यहाँ पे। तो एग्जाम के लिए जो वैकेंसी यहाँ रखा गया है, यहाँ देखिएगा वैकेंसी जो रखा गया है 6506 वैकेंसी रखा गया है। इसमें ग्रुप डी के, ग्रुप बी के पोस्ट के लिए गैजेटेड पोस्ट के लिए 250 है, नॉन गैजेटेड के लिए देखिएगा नॉन गैजेटेड के लिए यहाँ रखा गया है 3513 और ग्रुप सी के पोस्ट के लिए रखा गया है 2743 से पोस्ट यहाँ रखा गया। बाद में ये वैकेंसी को क्या किया जा सकता है, इंक्रीज भी किया जा सकता है, बट अभी जो कंपटीशन होगा वो 6506 पे होगा। उसके बाद अगर हम बात करें इस फॉर्म को फिल करने की कंडीशन के बारे में, तो यहाँ पे देखिएगा सबसे पहले तो आपको इंडियन, भारत का नागरिक होना चाहिए। उसके बाद अगर हम बात करें एज लिमिट के बारे में, तो एज लिमिट जो कैलकुलेट किया जाएगा एक एक दो हज़ार इक्कीस से कैलकुलेट किया जाएगा। और यहाँ जो 18 से 27 साल जिसमें मांगा गया है उसमें एज लिमिट होना चाहिए 94 के बाद। 94 के बाद आपका जन्म है, एक दो जनवरी 94 के बाद अगर आपका जन्म है तो आप इससे एज लिमिट में आते हैं। 2 जनवरी 94 के बाद आपका जन्म है तो आप इस एज लिमिट में आते हैं। उसके बाद 27 साल मतलब आपको माना जाएगा कि आप 27 साल के कैंडिडेट हैं। अगर आपका ग्रुप से अगर पहला जो पोस्ट है 18 से 27 में 2003 तक आपका होना चाहिए, 2003 से पहले होना चाहिए और 2001 से पहले होना चाहिए। अगर 20 से 27 मांगे जा रहा है तो 20 से 30 वाले में 2 जनवरी 1991 होना चाहिए, उसके पहले का नहीं होना चाहिए, 2 जनवरी 1991 के बाद का होना चाहिए। फिर इसके बाद देखिएगा यहाँ पे देखिएगा for the post for which age limit up to 30 जहाँ मांगा गया है, तो सेम वही चीज़ मांगा गया है, कुछ अलग नहीं है। यहाँ पे 20 से 30 मांगा गया, अगर 32 से 30 मांगा जा रहा है तो यहाँ पे 1989 होना चाहिए। अगर हम बात करें आगे आगे अगर हम बात करें तो यहाँ देखिएगा रिलैक्सेशन कितने दिन का मिलेगा। S C S T candidate को पाँच साल का, ओबीसी कैंडिडेट को तीन साल का, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को दस साल का, पीडब्ल्यूडी पीडब्ल्यूडी ओबीसी कैंडिडेट तेरह साल का, तीन तीन साल ऐड हो जाएगा। एस सी एस टी का पाँच साल ऐड कर दिया जाएगा। अगर एक्स सर्विस मैन है तो तीन three year after deduction of the military service actual age closing date, मतलब तीन साल शायद डिडक्ट किया जाएगा। अगर आप uh, और कुछ इसमें इम्पोर्टेंट मुझे नहीं लग रहा है, ठीक है ना। आगे कुछ देखते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट होगा तो मैं खुद ही आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। आगे देखिएगा, आगे हाँ देखिए, अगर आप आपका डिवोर्स हो चुका है, आप तलाक ले चुके हैं, तो आपको 35 साल तक एज लिमिट में रिलैक्सेशन दिया जाएगा। मतलब 35 ईयर तक आप अगर होते हैं तो भी आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। कुल मिला के आपको पाँच साल का रिलैक्सेशन दिया जाएगा तीस साल वाले पोस्ट में, मतलब ग्रुप डी ग्रुप बी वाले पोस्ट में। ग्रुप सी वाले में अगर आप बत्तीस साल के हैं तो भी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। शायद बत्तीस साल नहीं, पैंतीस साल, मतलब पैंतीस साल होना चाहिए सत्ताईस साल वाले पोस्ट में। अप टू पैंतीस साल वाले ग्रुप सी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ देखिएगा, ग्रुप सी के लिए पैंतीस साल वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं अगर आप तलाकशुदा है, डिवोर्स हो चुका है तो, ठीक है। अगर एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं तो चालीस साल तक का रिलैक्सेशन आपको मिलेगा, ठीक है, ग्रुप सी के लिए। मतलब अदर पोस्ट के लिए यहाँ पे सैंतीस साल भी हो जाएगा अगर आप ग्रुप डी ग्रुप बी के लिए अप्लाई करते हैं तो। मिनिमम पैंतीस साल चाहिए, ये बात ध्यान रखिएगा। एक कमेंट भी आया था, मैंने उस कमेंट का जवाब नहीं दिया था क्योंकि मैं कंफर्म नहीं था उस समय इस कंडीशन में, ये डिवोर्स वाले कंडीशन में मुझे पता नहीं था। आगे देखिएगा, अब गैजेट ऑफिसर के लिए जो है ये मैंने बता दिया कितने दिन का रिलैक्सेशन मिलेगा, सब मैंने बता दिया। अब आगे अगर हम बात करें, नीचे जाए तो एक्सप्लेनेशन यहाँ कुछ नहीं है, उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, तो इसको हटाते हैं अभी और आगे चलते हैं, आगे चलते हैं हम लोग जल्दी से आगे चलते हैं। यहाँ देखिएगा एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या है, तो सभी के लिए बैचलर डिग्री हो, डिग्री होना चाहिए, पास होना चाहिए, केवल केवल पास भी होंगे, किसी भी बैचलर डिग्री से आप पास है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और ये असिस्टेंस ऑडिट ऑफिसर या असिस्टेंस अकाउंट ऑफिसर के लिए चार्टर्ड अकाउंट और कॉस्ट मैनेजमेंट अकाउंट और कंपनी सेक्रेटरी और मास्टर इन कॉमर्स और मास्टर इन बिजनेस स्टडी और मास्टर इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन और मास्टर इन बिजनेस इकोनॉमिक्स होना चाहिए। उसके बाद उसके बाद जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर के लिए क्या होना चाहिए, बैचलर डिग्री इन सब्जेक्ट, कोई भी सब्जेक्ट में बैचलर डिग्री होना चाहिए और at least sixty percent in mathematics होना चाहिए ट्वेल्व क्लास में। अगर बारहवीं क्लास में आपका साठ नंबर आया हुआ है मैथ्स में तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। Otherwise bachelor degree in statistics है, वन सब्जेक्ट, स्टैटिक्स सब्जेक्ट में आपका बैचलर डिग्री होना चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। All other post bachelor degree from from recognise university और इक्विवेलेंट, किसी भी यूनिवर्सिटी से आपका बैचलर डिग्री कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है।
जितने भी बाकी सब पोस्ट बच गए, केवल दो पोस्ट के लिए स्पेशल कंडीशन रखा जाता, जाता है, एक जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर और एक assistant audit assistant audit officer के लिए, ठीक है। तो ये दोनों आप आप लोग ध्यान रखिएगा। आगे देखिएगा, आगे देखिएगा यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखा हुआ है, देख लीजिएगा। आगे कुछ देखिएगा, आगे चलते हैं, जल्दी से देखते हैं। आगे कुछ और दिया है, how to apply, तो पता ही है कि कहाँ से अप्लाई करना है, मैं यहाँ भी बता दूंगा, इस वीडियो में भी आप लोगों को बताऊंगा। अब यहाँ देखिएगा कौन-कौन से रीजन से अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले सीआर रीजन है जिसमें बिहार और यूपी के बच्चे आएंगे। उसके बाद ईस्टर्न रीजन है जिसमें झारखंड, अंडमान, सिक्किम, जो, जो ईस्ट वाले रीजन है वो बच्चे आएंगे, नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन आएंगे। उसके बाद यहाँ देखिएगा के के आर रीजन, लक्षद्वीप, कर्नाटका, केरल वाले बच्चे आ जाएंगे। मध्य प्रदेश से रीजन, तो यहाँ पे देखिएगा छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश आ जाएंगे, मतलब एम पी आर रीजन में। उसके बाद अगर हम बात करें N E R region, Arunachal Pradesh, Assam, Manipur, Meghalaya, Nagaland, Tripura के बच्चे आएंगे। नॉर्थ रीजन दिल्ली, राजस्थान, उत्तराखंड के बच्चे आएंगे। North western region Chandigarh, Haryana, Himachal Pradesh, Jammu Kashmir, Ladakh और पंजाब के बच्चे आएंगे। साउथर्न रीजन आंध्र प्रदेश, पुडुचेरी, तमिलनाडु, नाडु, तेलंगाना, इन सब के बच्चे आएंगे। वेस्टर्न रीजन दादरा, नागर हवेली, दमन दीव, गुजरात, महाराष्ट्र के बच्चे आएंगे डब्ल्यू आर रीजन में। आगे देखिएगा, आगे देखिएगा ये जो एग्जाम है ये देख लीजिएगा कितने टीयर में होगा। तो मैं बता दूं ये एग्जाम टीयर वन जो सौ नंबर का क्वेश्चन होता है, पच्चीस पच्चीस नंबर के चार section, one by four negative marking, सौ नंबर सौ क्वेश्चन होते हैं, दो सौ नंबर का एग्जाम होता है, एक क्वेश्चन दो नंबर का होता है, तो टीयर वन में ये लिया जाएगा, उसके भी मार्क्स ऐड किए जाएंगे। उसके बाद टीयर टू में क्या होगा, टीयर टू में कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, ठीक है, जिसमें आपको मैथ्स और English का पेपर होगा, चार सौ नंबर का एग्जाम होगा, दो सौ क्वेश्चन मैथ्स में होंगे, सौ क्वेश्चन English में होंगे, English के एक क्वेश्चन दो नंबर के होते हैं, one by four negative marking यहाँ भी होता है। और टीयर थ्री देखिएगा, पेपर पेन मोड होगा, यहाँ पे डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा जिसमें आपको लेटर राइटिंग आपको लिखना होगा, ठीक है ना। और टीयर फोर में क्या होगा, कंप्यूटर टेस्ट होगा, डाटा स्किल टेस्ट होगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा टीयर फोर में ही, ठीक है। तो कुछ ये इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखा हुआ था। अब देखिएगा यहाँ पे टीयर वन और टीयर टू के बारे में बताया गया, तो ये मैंने पैटर्न बता दिया कि 25 क्वेश्चन हर एक सेक्शन से रहेंगे और एक क्वेश्चन दो नंबर का, और टाइमिंग जो आपको दिया जाएगा दो घंटा दिया जाएगा। अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है तो एक घंटा बीस मिनट का समय मिलेगा। ये पैराग्राफ 1.1 और 1.2 में लिखा हुआ है। पेपर वन देखिएगा टीयर टू का, पेपर वन सौ क्वेश्चन मैथ्स का, ठीक है, मैथ्स का सौ क्वेश्चन, दो नंबर का एक क्वेश्चन, दो घंटा समय मिलेगा ईच पेपर के लिए। मैथ्स और English दोनों के लिए दो दो घंटा, मतलब चार घंटे का एक ही दिन में एग्जाम होगा। English लैंग्वेज 200 नंबर और 201 क्वेश्चन एक ही नंबर का यहाँ रहेगा, नेगेटिव मार्किंग वन बाई फोर रहेगा। स्टैटिकल स्टैटिक्स देखिएगा, स्टैटिक्स सौ नंबर का रहेगा, सौ नंबर का सौ क्वेश्चन होंगे, एक क्वेश्चन दो नंबर, दो नंबर का, दो सौ नंबर का। और general study, finance and economics, ये सब बच्चे नहीं देंगे, जो अलग अलग पोस्ट के लिए जो दो पोस्ट है उन्हीं के लिए पेपर थ्री और पेपर फोर होता है। तो यहाँ सौ क्वेश्चन, एक क्वेश्चन दो नंबर का, दो सौ नंबर का एग्जाम होगा। हर पेपर के लिए दो घंटे का समय दिया जाएगा। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को दो घंटे चालीस मिनट का समय मिलने वाला है यहाँ पे। अब बात करें अगर हम टीयर वन सबके लिए कॉमन है, पेपर वन पेपर टू सबके लिए कॉमन है, ठीक है, बाकी सब पोस्ट के लिए। आगे देखिएगा टीयर थ्री में क्या होगा, पेपर पेन मोड होगा, डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा, या तो English में लिखिए या तो हिंदी में लिखिए, किसी एक लैंग्वेज में आपको लिखना है, ठीक है ना। क्या लिखना है, राइटिंग एसे, एसे लेटर एप्लीकेशन, ये सब लिखना है। सौ नंबर का एग्जाम होगा, एक घंटा आपको समय मिलेगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें स्किल फोर, स्किल फोर के बारे में, मतलब टीयर फोर के बारे में, तो कंप्यूटर का टेस्ट होगा और जो आपका डीवी होगा इसी, इसी फेज में होता है, टीयर फोर में होता है। उसके बाद सिलेबस देखिएगा, सिलेबस मैं पूरा कंप्लीट करवा दूंगा आपको, कुछ भी अलग यहाँ नहीं है। रीजनिंग का सेम सिलेबस है, इस सिलेबस को अच्छे से आप लोग देख लीजिएगा, क्योंकि जो 25 नंबर के क्वेश्चन बनेंगे इन्हीं सब टॉपिक से बनने वाले हैं, तो इनको अच्छे से देख लीजिएगा। जहाँ पे आपको हार्ड लगता है उनको अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है। जैसे वर्बल होगा, नॉन वर्बल होगा, दोनों टाइप का रीजनिंग होगा, उसके बाद विजुअलाइजेशन होगा, डिस्क्रिमिनेशन, ऑब्जर्वेशन होगा, रिलेशनशिप होगा, कॉन्सेप्ट है, ये सब देख लीजिएगा। जनरल अवेयरनेस में देखिएगा सेम इन्हीं सब टॉपिक को अच्छे से कवर कीजिएगा। साइंटिफिक रिसर्च हो गया, जनरल पॉलिसी हो गया, ज्योग्राफी हो गया, कल्चर हो गया, हिस्ट्री हो गया। उसके बाद यहाँ देख लीजिएगा, मैं ये पूरा करवा दूंगा, एक एक टॉपिक आपको करवा दूंगा, ठीक है। उसके बाद मैथ्स देखिएगा, मैथ्स में क्या देखिएगा, मैथ्स में भी सेम सिलेबस है, एडवांस यहाँ आएगा और जो यहाँ पे सिलेबस में दिया हुआ है, यहाँ 80 से नहीं लिखा है, जो यहाँ सिलेबस में दिया है उन सबको अच्छे से कवर कीजिए, क्योंकि क्वेश्चन अगर बनेंगे तो यही से क्वेश्चन बनेंगे। अभी तैयारी करने का अच्छा मौका है, तो अभी से तैयारी करना शुरू कर दीजिए। आगे देखिएगा English में, English में देखिएगा टेंथ लेवल के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो टेंथ क्लास में पूछे, बेसिक लेवल का क्वेश्चन होता है, जिसमें फिलअप होता है, कॉम्प्रिहेंशन होता है, क्लोज टेस्ट होता है, अम, यही सब होता है, सेंटेंस रीअरेंजमेंट होता है। तो बहुत ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन English में देखने को नहीं मिलता है अप टू टेन लेवल का, ठीक है। आगे देखिए, आगे है देखिएगा टीयर टू के लिए मैथ्स का सिलेबस। तो टीयर टू का जो मैथ्स का सिलेबस दिया है उसी को आप लोग कवर कीजिएगा, ठीक है। ये पूरा मैं कवर करवाऊंगा, टीयर टू का मैथ्स का सिलेबस बहुत जल्द पूरा कर, कर, करवाऊंगा कवर। English देखिएगा, English एंड कॉम्प्रिहेंशन, ये भी टीयर वन टीयर टू दोनों के लिए देख लीजिएगा, क्योंकि दोनों में आपको काम करने वाला है। स्टैटिक्स पेपर, पेपर थ्री, अब स्टैटिक्स का सिलेबस आप लोग देख लीजिएगा। सिलेबस पे अगर बोलिएगा तो मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, यहाँ पे बहुत लंबा सिलेबस है, यहाँ पे सबको बोलूंगा तो वीडियो बहुत लंबा जा, चला जाएगा। उसके बाद टीयर फोर में देखिएगा फाइनेंशियल और इकोनॉमिक्स होगा जनरल स्टडी के, और इसमें दो पार्ट में यहाँ डिवाइड किया गया, ठीक है। यहाँ देख लीजिएगा, इनको बहुत पार्ट में डिवाइड किया गया है, तो इसको मैं अलग से आप लोग को बता दूंगा अगर आप लोग को सिलेबस सही होगा, या फिर आप लोग भी नोटिफिकेशन देख लीजिएगा। आगे देखिएगा स्किल टेस्ट में क्या क्या होगा।
कंप्यूटर टेस्ट भी होगा यहाँ पे शायद, और डाटा एंट्री टेस्ट होगा, अगर आपने अप्लाई किया होगा तो इसका टेस्ट लिया जाएगा। आगे अगर हम बात करें कंप्यूटर टेस्ट के बारे में, सीबीटी के बारे में, तो यहाँ देख लीजिएगा कुछ इन्फॉर्मेशन दिया है और इसके बारे में विशेष कुछ होगा तो मैं आप लोगों को बता दूंगा। उसके बाद और कुछ मुझे यहाँ दिख नहीं रहा है, जितना भी इंपॉर्टेंट पॉइंट था वो मैंने आप लोगों को बता दिया। एग्जाम लेने जाते हैं तो इनमें से कुछ होना चाहिए, कोई भी फोटो आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए जो कि वैलिड हो, गवर्नमेंट द्वारा हो या किसी इंस्टीट्यूट द्वारा भी प्रोवाइड हो तो भी चल जाता है, ठीक है ना। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या-क्या होगा तो वो तो बाद की बात है। उसके बाद, उसके बाद देखिएगा, उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे और भी कुछ यहाँ देख लेते हैं, यहाँ पे और कुछ स्पेशल दोस्तों नहीं दिया हुआ है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे मैंने बताने का कोशिश किया है इस वीडियो में। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मुझे लगता है कि सबसे पहले शायद मैंने ही आप लोगों को सीजीएल के नोटिफिकेशन के बारे में बताया। और प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोगों का काफ़ी अच्छा रहे। और एक चीज़ और बता देता हूँ, नीचे दिया गया है कि फॉर्म आपको कैसे फिल करना है, तो गलती कुछ होता है तो यहाँ से देख लीजिएगा कि फॉर्म आपको कैसे फिल करना है। देखिएगा यहाँ पे फ़ोटो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, फ़ोटो दिखाया गया होगा कि फ़ोटो कैसे अपलोड करना है, पार्ट टू ऑनलाइन एप्लीकेशन, ठीक है। देखिए पार्ट टू में शायद हो सकता है कि फ़ोटो के बारे में बताया गया होगा, यहाँ फ़ोटो के बारे में बताया गया नहीं है, फिर भी फ़ोटो पे आप लोग डेट आप लोग मेंशन कीजिएगा, क्योंकि लिखा हुआ है upload photo with date printed on it, ठीक है ना। डेट प्रिंट होना चाहिए फ़ोटो पे, सिग्नेचर पे होना चाहिए, नहीं तो आपके फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ऐसा सुप्रीम कोर्ट का आदेश है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट है, ठीक है। इसके अलावा किसी का कोई डाउट होगा इस फॉर्म को लेके तो आप लोग कमेंट करके मुझसे पूछिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहे। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं, थैंक यू। एक चीज़ और मैं बताता हूँ दोस्तों, जब आपको फॉर्म भरना होगा तो आप लोगों को क्या करना होगा, इस पेज पे आना होगा, इस पेज पे आना होगा। यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा, यहाँ पे जो भी आपका पासवर्ड होगा वो डालना होगा, और यहाँ पे क्या करेंगे, इस कैप्चा को डालेंगे, फिर लॉगिन कीजिएगा, अपने आप एक लिंक आएगा S S C C S S L का, नहीं S S C C G L का, उस पर अप्लाई कीजिएगा। अप्लाई करने के बाद फॉर्म खुलेगा, उसे अप्लाई कीजिएगा। और भी कोई दिक्कत होगा, यहाँ से भी काम नहीं चलता होगा तो मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं ज़रूर बताऊंगा। थैंक यू, आपने वीडियो अंत तक देखा।